तो यार, welcome to 163rd episode of Nuddy News, अब देखो, ये week थोड़ा ठंडा रहा, फिर भी मैंने कहीं न कहीं से कुछ amazing updates आप लोगों के लिए निकाल लिए हैं, अब चाहे Black Adam से हो, Stanley के cameo से related हो, या फिर upcoming superhero movies से, साथ ही कुछ sad news भी है, तो इसलिए obviously कुछ miss नहीं करना चाहते, तो वीडियो इ इसको लेकर बहुत सारे updates आ रहे थे, सबसे पहला major update ये रहा, कि initially ये report किया गया था, कि सारे original actor इसमें voice dubbing करेंगे, लेकिन अब reveal हुआ है, कि ऐसा नहीं है, कुछ-कुछ actors हैं, जो कि अपने role में return नहीं कर रहे हैं, सबसे पहले तो Chris Evans, Steve Rogers की आवाज नहीं दे रहे हैं, Robert Donnie Junior Tony Stark की आवाज नहीं दे रहे हैं, और इनी के साथ Brie Larson and Benedict Cumberbatch, ये दोनों भी अपने characters के लिए dubbing नहीं करने वाले हैं, और इनकी आवाज कोई दूसरे voice actor देंगे, वैसे इन 4-5 actors को छोड़ दें, तो सारे original actors return किये हैं, dubbing करने के लिए, जिसमें सबसे यादा impactful रहेगा Chadwick Bos Man की आवाज, ये उनकी Hollywood में सबसे last project होने वाली है, फिन हाँ, Sebastian Stan ने एक funny video share किया, अपने Bucky के character की dubbing करते हुए, Then trailer के release के कुछ देर बाद ही इसका official poster release किया गया, और इस official poster में reveal हुआ, कि यहाँ Spider-Man Doctor Strange के cloak के साथ है, तो हाँ यार, ये what if है, इसमें कुछ भी हो सकता है, फिर ऐसे भी hint मिले हैं कि Clark Gregg, जो कि MCU में Phil Colson का role करते थें, वो भी इस show में dubbing के लिए return कर रहे हैं, और हाँ ऐसे भी reports आए हैं, कि ये Marvel Studios की first official show तो होगी, लेकिन last नहीं, इसके बाद भी कुछ और animated shows आएंगे, चलो आगे बढ़ते हैं Black Widow पे, क्योंकि पिछले Thursday को ही, इस इसे USA and World के कुछ location पे release कर दिया गया है, अभी इंडिया में release नहीं हुई है, और जब तक theaters नहीं open होगे, इंडिया में ये आईगी भी नहीं, most probably direct ये hot star पे ही release हो जाए, इस theaters open नहीं होते हैं तो, लेकिन हाँ USA से इसका box office collection जरूर आ गया है, और Thursday night को release के बाद ही, इस movie ने 13 12.2 millions का collection कर लिया है, pandemic के बाद opening day पे सबसे ज़्यादा, वैसे अभी जब मैं video बना रहा हूँ, तो इसका domestic box office collection है 39.5 millions, फिर Black Widow के screenwriter Eric Pearson ने ये भी reveal किया, कि उन्होंने इस movie को सिर्फ 11 days में लिख दिया था, तो हम movie के script को लिखने के लिए, ये कुछ ज़्यादा ही fast हो गया, अक्षे कुमार की movies से भी ज़्यादा फास, चलो आगे बढ़ते हैं Suicide Squad और Peace Maker पे, तो Peace Maker के set से ये photo सामने आया है, जहां हम John Cena और James Gunn को साथ में देख सकते हैं, वैसे ही series की shooting अभी तक पूरी तरह से complete हो चुकी होगी, क्योंकि last week ही update है थे हैं, कि इसकी बस एक week की shooting बची ह Then James Gunn ने Twitter पे Suicide Squad का नया poster रिलीज किया, और इसी के साथ ये confirm किया, कि ये USA में बाकी country से एक दिन पहले रिलीज कर दिया जाएगा, USA में ये August 5 को रिलीज हो रही है, और Worldwide Next Day 6 को, और हाँ ये movie HBO Max पे भी रिलीज होगी, तो most probably इंडिया में Book My Show के थुरू आए, तो let's see, क्या होता है, अब James Gunn की बात होई रही है, एक फैन ने Twitter पे उनसे पूछा, कि क्या Drags कभी MCU में अपने Comics वाले इस लुक में दिखेगा ये नहीं, जिस पे James Gunn ने मजाक मजाक में बोला, कि ये तो Dave Battista daily पहनते हैं, बठाँ इसी tweet का reply करते वे, Dave Battista ने James Gunn को बोला, कि ये screen पे बह ये Dave Battista को Drags के शटले सीन से प्रॉबलम है, और most probably Guardians of the Galaxy Vol. 3 के बाद वो इस character में return नहीं करेंगे, वैसे Guardians of the Galaxy Vol. 3 से Karen Gillan ने ये update दिया, कि ये one of the strongest work है, James Gunn का, उन्होंने बहुत ही अच्छी funny and emotional story लिखी है, उन्होंने ये भी बोला कि script पढ़ने के time वो emotional भी हो गई थी, तो ह ये तो सारे fans जानते हैं, कि James Gunn अपने movies में comedy and emotion को बहुत अच्छे से balance करते हैं, इफ आपको Yondo का scene याद होगा तो, चलो कोई नहीं, आगे बढ़ते हैं Shang-Chi पे, तो Shang-Chi के movie से कुछ नए images release किये गए, entertainment weekly के तरफ से, जो कि आप अभी screen पे देख रहे हो, लेकिन यहाँ से एक information मिला इस image से, जहाँ आप Shang-Chi का American name, Sean आप उसके costume पे देख सकते हो, वैसे अगर आपको नहीं पता तो बता दूँ कि most of the Chinese किसी दूसरे countries में जाते हैं, तो वो वहाँ का local name यूज करते हैं, जैसे कि अपने Jackie Chan को ही ले लो, उनका real name है Chan Kong San, तो हाँ इसी tradition का movie में भी पर आगे Spider-Man No Way Home पे बढ़ें, यहाँ कुछ छोटे मोटे updates हैं, कुछ major नहीं, जिंडाया रिसंटली एक interview में गई थी, और वहीं उनसे Spider-Man No Way Home को लेकर पूछा गया, तो उन्होंने अपना बस excitement दिखाया, कि इस movie के लिए वो कितना excited हैं, और उन्होंने ये भी बोला, कि इ subscribe जरूर कर लेना, फिर उनसे ये भी पुछा गया, कि इस movie के बाद MCU में उनका future क्या होगा, जिस पे उन्होंने clearly बोला है, कि इसका उन्हें भी कोई idea नहीं है, क्योंकि generally MCU में तीन movies के बाद, solo movie तो कम ही बनती हैं, तो हाँ overall उनके interview से ये ही conclusion था, कि इसका promotion जल्दी start होने व confirm किया है, कि वो इस movie में नहीं है, तो let's see, क्या होता है, आजकल किसी actor पे भरोसा भी करने का नहीं है, आपको क्या लगता है, comment में जरूर बताना, चलो next आते हैं Loki पे, episode 5 के बाद सी, इसकी hype एकदम height पे है, सब इसी को लेकर discuss कर रहे हैं, और इसी पे कुछ details इसकी director ने reveal किय है, सबसे पहले तो ये reveal किया गया, कि इसमें Throck के character का थोड़ा बड़ा role था, initially वो बस jar में बंद नहीं होने वाला था, इस character को लेकर एक deleted scene है, जिसमें Throck versus Loki दिखाये गया है, TVA के time theater में, और हाँ यहाँ ये भी reveal किया गया, कि Throck को voice खुद Chris Sunsworth ने दिया था, उन्होंने इस character की dubbing की थी, अब Loki की बात होई रही है, तो Simpsons का show आपको याद हो गई, लाश्ट वीक मैंने बताया था कि ये release होने वाला है, जिसमें Loki भी दिखेगा, और इसमें खुद Tom Hiddleston ने dubbing भी किया है, अब इसको लेकर ये update आया है, कि Simpsons के producer इसमें Stanley का cameo भी चाहते थे, बट Marvel Studios ने strictly मना कर दिया, Marvel Studios ने उनको अपना statement ये दिया, कि since अब Stanley is no more, तो उनका कोई भी cameo किसी भी project में नहीं आएगा, अब चाहे वो Marvel Studios से related हो या ना हो, तो हाँ यार, Stanley के cameo का एक era था, अब वो end हो चुका है, अब आ जाते हैं कुछ छोटे छोटे updates पे, क्योंकि last week ब चलेगा, then Black Panther 2, मतलब की Wakanda Forever से ये update आया है, कि इसके script में अभी बहुत जादा changes हो चुके है, रैमुंडा की actress Angela Bassett ने confirm किया, कि अभी तक इस movie के script के 5 versions बन चुके है, sadly, Chadwick Boseman के गुजरने के बाद, ये सारे changes मजबूरी में करने पड़े हैं, फिर next year 2021 का Comic Con, तो इस बार कभी Comic Comic Con online होने वाला है, और ऐसे reports हैं, कि Marvel Studios और DC दोनों ही Comic Con में नहीं आने वाले, अब देखो ये होना obvious भी था, क्योंकि Marvel Studios और DC दोनों ही अपने अपने events online करते हैं, तो Comic Con में आ के कुछ reveal करने का कोई point नहीं बनता, next एक amazing set photo आया है, जहां आप clearly Zachary Levi के character को half burnt costume में देख सकते हो, तो obviously ये किसी action scene का होगा, then सब लोग इसका wait कर रहे होंगे, कि Black Adam से later कुछ updates आया या नहीं, तो देखो इससे कुछ major updates तो नहीं आया है, लेकिन Dwayne Johnson अपने इंस्टा पे कुछ ना कुछ बताते रहते हैं, और यहीं पे उन्होंने ये photo share करते हुए ये confirm किया, कि Black Adam की shooting अब जब ये video आप देख रहे होगे, तब तक इसकी shooting भी complete हो चुकी होगी, फिर उन्होंने ये photo share किया, जहां आप muscular rock को देख सकते हो, और यहां उन्होंने बताया कि इस shot में वो VFX के लिए ready हो रहे हैं, जहां उनके makeup artist उनके body पे tracking dots लगा रहे हैं, जिससे motion capture किया जा सके, फिर movie से ये भी reveal हुआ, कि इसमें superhero का एक popular villain group inter gang भी दिखेगा, तो let's see next week इससे related कुछ major आता है की नहीं, since इसकी shooting अप complete हो चुकी होगी, अब बढ़ते हैं Kang the Conqueror पे, तो Kang the Conqueror, Loki के series के बाद से ही hype में है, अब देखो Loki में ये दिखेगा या नहीं, ये तो कुछ पता नहीं, ल हाँ भई अपने role को play करने से पहले, वो अपने character को study कर रहे हैं, next फिर Marvel Studios से ये update आया, कि वो अपसे किसी भी actor को mega deal नहीं देंगे, मतलब कि एक ही बार में जो वो 9-10 movie का deal sign कर लेते थे किसी actor के साथ, वैसा अब नहीं होने वाला, for example, Chris Evans, Nick Fury, इन सारे actors के साथ एक ही बार में 9 movies की deal की कई थी, लेकिन अब phase 4 से ऐसा नहीं है, सारे actors के साथ 2 या 3 movie की deal एक बार में होती है, और future में सब कुछ सही रहा, तो वो contract extend कर दिया जाएगा, फिर She-Hulk के series से minor update है, कि इसमें lead character Jennifer Walters, Deadpool की तरह fourth wall break करेगी, जैसे Deadpool बीच-बीच में अपने audience से बात करने लगता है, व ये सबसे major update होगा, इस week का, तो ये reveal हुआ है, कि Zack Snyder के Justice League का second part आ रहा है, लेकिन हाँ, जैसा आप सोच रहे हो वैसे नहीं, Justice League का second part comic के form में होगा, to be exact motion comics, मतलब की animation के साथ, अब ये Warner Brothers के तरफ से official नहीं है, लेकिन हाँ, Zack Snyder ने जो storyboard design की थी, उसी पर ये based होगा, तो हाँ Zack Snyder का जो vision था, जो उनका Snyderverse का approach था, वही same approach इस comics में हमें देखने को मिलेगा, और हाँ ये fan made होगी, और charity के लिए होगी, hope so कि यार हमें किसी दिन movie देखने को भी मिल जाए, then DC से एक और report है, कि actor JK Simmons, जो कि Commissioner Gordon का role play करते हैं, उनको HBO Max की movie Bad Girl में recast किया जा रहा है, मतलब कि व अब नहीं रहें, और इनहीं के साथ Robert Donnie Jr. ने अपने Instagram पे ये update दिया, कि उनके father भी अब नहीं रहें इस दुनिया में, उन्होंने अपने father के tribute में एक Insta post किया था, तो हाँ यार, may their soul rest in peace, वैसे RDJ के Instagram से लेटेड ये भी update है, कि उन्होंने अपने Marvel के सारे co-actors को unfollow कर दिय आये, even Chris Evans and Tom Holland को भी, मतलब कि जितने भी actors के साथ उन्होंने MCU में काम किया था, सब को unfollow कर दिया गया, अब इसका क्या reason है, ये तो नहीं पता, आपको क्या लगता है, comments में ज़रूर बताना, तो ये थे इस week के updates, मुझे पता है कि बहुत सारे major updates नहीं थे, लेकिन छोटे छो आइक करना, share करना and obviously कुछ miss नहीं करना चाहते, तो चैनल को subscribe करना, what if का trailer breakdown देखने के लिए उपर वाली वीडियो देखें and Shang-Chi का trailer breakdown देखने के लिए नीचे वाली, मैं जल्दी और ने वीडियो लेकर आऊंगा, till then, be they see, be nerd.